हम लोग संस्कृत में संस्कृत के छठे नंबर चैप्टर को पढ़ रहे थे, जिसका नाम है भारतीय संस्कारा, यानी कि भारतीय संस्कार। और इस चैप्टर से संबंधित पिछले वीडियो में हम आपको इस चैप्टर का पूरा प्रश्न उत्तर बता दिए थे, यानी कि आपकी किताब में जितने सारे भी प्रश्न दिए गए हैं सारे प्रश्न का उत्तर बहुत ही सरल भाषा में और बहुत ही बारीकी से समझा करके आपको बताए थे। तो यदि आप लोग प्रश्न का उत्तर जानना चाहते हैं तो पिछला वीडियो आप लोग जरूर देख लीजिएगा, प्लेलिस्ट में आपको वीडियो मिल जाएगा। और आज हम आपको इस वीडियो में इस चैप्टर का पूरा महत्वपूर्ण वीवीआई ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन यानी कि वस्तुनिष्ठ प्रश्न बताएंगे, जो आपके परीक्षा के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होगा। तो बस आप लोग वीडियो को शुरू से लेकर के अंत तक देखिएगा ताकि एक एक प्रश्न आपको अच्छे तरीके से समझ में आ जाए। तो चलिए बिना समय गवाए हम लोग शुरू करते हैं, लेकिन उसके पहले यदि आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आगे के भी हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो चलिए सबसे पहला नंबर प्रश्न का उत्तर आप लोग जल्दी से बताइए। जैसे ही हम प्रश्न पढ़ेंगे आप लोग नीचे लाइव चैट में इसका उत्तर बताएंगे और बिल्कुल सही सही उत्तर बताना है, क्योंकि हम उम्मीद करते हैं कि यदि आप लोग सब्जेक्टिव क्वेश्चन अच्छे तरीके से पढ़े होंगे तो फिर ऑब्जेक्टिव एक एक प्रश्न का उत्तर आप लोग खुद से भी और सही सही बता सकते हैं। तो सबसे पहले नंबर प्रश्न का उत्तर क्या होगा, आप लोग जल्दी से नीचे कमेंट करके बताइए कि संस्कार प्रायः कितने प्रकार के होते हैं। और देखिए यह वाला जो प्रश्न है इसमें हमेशा कंफ्यूजन होता है। ऐसे तो आप लोग जानते हैं कि संस्कार 16 होते हैं, लेकिन कभी-कभी ऑप्शन से 16 गायब हो जाता है। आपको हम बताए थे कि संस्कार 5 प्रकार के होते हैं। जन्म के पहले 3 संस्कार होता है, बचपन में 6 संस्कार होता है, और उसके बाद शिक्षा अवस्था में 5 संस्कार होता है, उसके बाद गृहस्थ जीवन के आरंभ में एक संस्कार होता है और एक मरने के बाद जिसको दाह संस्कार बोलते हैं वह भी एक संस्कार होता है। तो यदि हम लोग प्रकार के तरीके से देखें तो यहाँ पर संस्कार के 5 प्रकार होते हैं, लेकिन चूंकि यहाँ पर 16 भी ऑप्शन में दिया हुआ है इसलिए संस्कार कितने प्रकार के होते हैं तो 16 प्रकार के होते हैं। लेकिन यदि 16 ऑप्शन में न रहे तो आप लोग यहाँ पर 5 पर ही सही टिक लगाएंगे, क्योंकि 5 प्रकार के भी संस्कार होते हैं। तो उम्मीद करते हैं कि पहला नंबर प्रश्न आप लोग अच्छे तरीके से समझ गए होंगे। अब बताइए दूसरा नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि केशांत संस्कार किसके अंतर्गत होता है? जन्म के बाद होता है कि जन्म से पहले होता है कि विवाह की शिक्षा काल? बताइए दूसरा का कौन सा जवाब सही होगा। तो आपको पता होगा कि जो केशांत संस्कार होता है वह शिक्षा काल के अंतर्गत होता है, यानी कि दूसरा का डी नंबर ऑप्शन सही होगा। चलिए तीसरा नंबर प्रश्न कह रहा है कि चूड़ा कर्म संस्कार किसके अंतर्गत होता है? बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, तो इसका जवाब बताइए कौन सा जवाब सही होगा। कह रहा है कि चूड़ा कर्म संस्कार किसके अंतर्गत होते हैं, तो ध्यान रखिएगा शैशवा अवस्था के अंतर्गत होते हैं। तीसरा का सी नंबर ऑप्शन सही होगा। चलिए चौथा नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि शिक्षा संस्कार कितने हैं? चौथा का कौन सा जवाब सही होगा? तो आपको हम अभी बताए हैं कि शिक्षा संस्कार 5 होते हैं, चौथा का ए नंबर ऑप्शन सही होगा। चलिए पांचवा नंबर क्वेश्चन, मंडप का निर्माण किस संस्कार में होता है? बहुत ही आसान प्रश्न है।
मंडप का निर्माण किस संस्कार में होता है? विवाह संस्कार में, कि छात्र काल में, कि जन्म से पूर्व, कि जन्म के बाद? तो मंडप का निर्माण हमेशा विवाह संस्कार में ही होता है। पांचवा का ए नंबर ऑप्शन सही होगा। चलिए छठा नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि कन्यादान किस संस्कार में होता है? छठा नंबर क्वेश्चन कौन सा जवाब सही होगा? तो आप लोग जानते हैं कि कन्यादान जो होता है वह विवाह संस्कार में होता है, तो छठा का बी नंबर ऑप्शन सही होगा। चलिए सातवां नंबर क्वेश्चन, मरने के बाद कौन संस्कार होता है? बताइए, मरने के बाद कौन सा संस्कार होता है? तो यह तो बहुत ही ज्यादा सिंपल है कि मरने के बाद दाह संस्कार होता है, यानी कि सातवां का ए नंबर ऑप्शन सही होगा। चलिए आठवां नंबर प्रश्न कह रहा है कि संस्कार कितने हैं? तो आप लोग जानते हैं कि संस्कार 16 होता है, लेकिन 16 यहाँ पर ऑप्शन में नहीं दिया गया है, इसमें आप लोग सुधार कर लीजिएगा, संस्कार 16 होता है, जिसको संस्कृत में षोडशः बोलते हैं। चलिए नौवां नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि नामाकरण किस संस्कार में होते हैं? बताइए आप लोग, नामाकरण किस संस्कार में होते हैं? तो आपको याद होगा कि नामाकरण बचपन में होता है, जिसको शैशव संस्कार बोलते हैं, तो नौवां का सी नंबर ऑप्शन सही होगा। चलिए दसवां नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि गृहस्थ काल में कितने संस्कार होते हैं? गृहस्थ काल में कितने संस्कार होते हैं? तो अभी हम आपको सबसे शुरू में ही बताए थे कि गृहस्थ काल में एक संस्कार होता है, दस का ए नंबर ऑप्शन सही होगा। चलिए ग्यारह नंबर, सप्तपदी क्रिया किस संस्कार में होते हैं? सप्तपदी जिसमें सात फेरा लिया जाता है, सात वचन दिया जाता है, वह क्रिया किस संस्कार में होते हैं? तो विवाह संस्कार में होते हैं, तो ग्यारह का डी नंबर ऑप्शन सही होगा। चलिए बारह नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि बचपन में कितने संस्कार होते हैं? बारह नंबर क्वेश्चन कौन सा जवाब सही होगा? बचपन में कितने संस्कार होते हैं? तो बचपन में छह संस्कार होते हैं। जन्म के पहले तो तीन संस्कार होता है, लेकिन शैशव अवस्था में छह प्रकार के संस्कार होते हैं, तो बारह का बी नंबर ऑप्शन सही होगा। चलिए तेरह नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि गर्भधारण किस संस्कार में होते हैं? गर्भधारण किस संस्कार में होते हैं? तो गर्भधारण जन्म के पहले होता है, तो तेरह का ए नंबर ऑप्शन सही होगा। चलिए चौदह नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि भारतीय दर्शन का महत्वपूर्ण उपादान क्या है? तो यह वाला प्रश्न भी हम आपको बताए थे और यह एक पदेन उत्तर वाला में भी था कि भारतीय दर्शन का महत्वपूर्ण उपादान क्या है, तो संस्कार है। चौदह का सी नंबर ऑप्शन सही होगा। चलिए पंद्रह नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि भारतीय दर्शन का महत्वपूर्ण स्रोत क्या है? बताइए भारतीय दर्शन का महत्वपूर्ण स्रोत क्या है? तो पंद्रह का सही जवाब हो जाएगा कि भारतीय दर्शन का महत्वपूर्ण स्रोत क्या है, संस्कार है। बहुत ही ज्यादा आसान आसान प्रश्न दिया गया है, लेकिन इसी आसान प्रश्न में से आपके परीक्षा में पूछा जाएगा। तो यदि आप लोग अच्छे तरीके से समझ चुके हैं तो आपको आसान लग रहा है, लेकिन जो बच्चे अच्छे तरीके से नहीं समझे हैं इस चैप्टर को, उनको तो यह वाला चीज भी हार्ड लगेगा। इसलिए हम आपको बार बार कहते हैं कि जो भी पढ़िए ध्यान से पढ़िए। चलिए सोलह नंबर क्वेश्चन बताइए, कह रहा है कि प्राचीन संस्कृति की पहचान किससे होती है? सोलह नंबर क्वेश्चन कौन सा जवाब सही होगा? तो ध्यान रखिएगा कि प्राचीन संस्कृति की पहचान संस्कारों से होती है। सोलह का ए नंबर ऑप्शन सही होगा।
चलिए सत्रह नंबर क्वेश्चन काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, कह रहा है कि सीमांतोन्नयन किस प्रकार का संस्कार है। सत्रह नंबर क्वेश्चन कौन सा जवाब सही होगा? सीमांतोन्नयन संस्कार जब भूत प्रेत से बचाने के लिए बच्चों को किया जाता है, जब बच्चा गर्भ अवस्था में रहता है, तो यह कैसा संस्कार है? तो गर्भ अवस्था यानी कि जन्म पूर्व संस्कार है, जन्म से पहले वाला संस्कार है। चलिए अठारह नंबर क्वेश्चन, प्राचीन काल में शिष्यों को क्या कहा जाता था? यह वाला प्रश्न बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है, पहले बार बार पूछा भी जा चुका है कि प्राचीन काल में शिष्यों को क्या कहा जाता था। तो ध्यान रखिएगा कि प्राचीन काल में शिष्यों को ब्रह्मचारी कहा जाता था। अठारह का बी नंबर ऑप्शन सही होगा। चलिए उन्नीसवां नंबर क्वेश्चन, गुरु शिष्य को कहाँ ले जाते हैं? तो हम आपको बताए थे कि गुरु शिष्य को कहाँ ले जाते हैं, अपने घर में ले जाते हैं, यानी कि उन्नीस का बी नंबर ऑप्शन सही होगा। चलिए उसी प्रकार से बीसवां नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि शिक्षा नियमों का पालन कौन करते हैं? तो जो शिष्य होंगे वही शिक्षा नियम का पालन करेंगे, तो शिष्य यानी कि सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए इक्कीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि गुरु शिष्यों को क्या देकर घर भेजते थे? बताइए इक्कीस का कौन सा ऑप्शन सही होगा? तो गुरु शिष्यों को उपदेश देकर घर भेजते थे, इक्कीस का बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए बाईस नंबर कह रहा है कि प्राचीन काल में शिष्य वेदारंभ कहाँ करते थे? पिता के घर में कि माता के घर में कि विद्यालय में कि गुरु के घर में? तो बाईस का सही जवाब कौन सा हो जाएगा? गुरु के घर में, क्योंकि वेदों का शिक्षा अध्ययन करना कहाँ होता था? गुरु के घर में होता था। तो बाईस का डी नंबर ऑप्शन सही होगा। चलिए तेईस नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि भारतीय संस्कृति का परिचय किसमें दिखाई पड़ता है? भारतीय संस्कृति का परिचय किसमें दिखाई पड़ता है? विवाह में कि दानव में कि संस्कार में कि समाज में? तो संस्कार में दिखाई पड़ता है। तेईस का बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए चौबीस नंबर क्वेश्चन का सही जवाब कौन सा होगा? अंतिम शिक्षा संस्कार का क्या नाम है? अंतिम शिक्षा संस्कार का क्या नाम है? बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो हम आपको बताए थे कि सबसे अंतिम शिक्षा संस्कार होता है समापवर्तनम। चौबीस का बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। जब जो बालक होते हैं यानी कि जो शिष्य होते हैं वह गुरु के घर से गृहस्थ जीवन में प्रवेश करते हैं, उसे समापवर्तनम कहते हैं। चलिए पच्चीसवां नंबर क्वेश्चन बताइए, कह रहा है कि पानी ग्रहण किस संस्कार में होता है? पानी ग्रहण किस संस्कार में होता है? तो पानी ग्रहण विवाह संस्कार में होता है। पच्चीस का सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। छब्बीस नंबर कह रहा है कि विवाह संस्कार के अंतर्गत क्या नहीं आता है? छब्बीस नंबर क्वेश्चन कौन सा जवाब सही होगा? गोदान की वागदान की कन्यादान की सिंदूरदान। तो आप लोग जानते हैं कि वागदान तो विवाह संस्कार में आता है, यानी कि वचन देने वाला संस्कार, कन्यादान भी आता है और सिंदूरदान भी आता है, लेकिन जो गोदान हो गया वह विवाह संस्कार के अंतर्गत नहीं आता है, इसलिए छब्बीस का ए नंबर ऑप्शन सही होगा।
चलिए 27 नंबर कह रहा है कि कब गुरु शिष्यों को उपदेश देकर घर भेजते थे। बताइए, शिक्षा के मध्य में कि शिक्षा के आरंभ में कि शिक्षा के अवसान में कि शिक्षा आरंभ के पहले ही। 27 नंबर क्वेश्चन कौन सा जवाब सही होगा? तो आप लोगों को पता है कि जब तक शिक्षा पूरा नहीं होता है तब तक शिष्यों को घर नहीं भेजा जाता है, यानी कि शिक्षा के अवसान में, यानी कि शिक्षा के अंत में गुरु शिष्यों को उपदेश देकर घर भेजते थे। चलिए 28 नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि शिष्य का पहला क्षौर कर्म कहाँ होता था? शिष्य का पहला क्षौर कर्म कहाँ होता था? तो आपको पता है कि शिष्य का पहला क्षौर कर्म गुरु के घर पर ही होता था। 28 का ए नंबर ऑप्शन सही होगा। चलिए 29 नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि चरित्र का निर्माण किससे होता है? तो आप लोगों को हम बताए थे कि चरित्र का निर्माण संस्कारों से होता है। 29 का ए नंबर ऑप्शन सही होगा। चलिए तीसवां नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि अंत्येष्टि संस्कार कब होता है? तो आपको पता होगा कि जो अंत्येष्टि संस्कार होता है इसको दाह संस्कार भी बोलते हैं और यह मरने के बाद होता है। तो 30 का ए नंबर ऑप्शन सही होगा। चलिए 31 नंबर क्वेश्चन, कुल मिलाकर के 35 क्वेश्चन हम आपको बताएंगे जिसका बिल्कुल सही जवाब देना है और लास्ट में जरूर बताइएगा कि कितने प्रश्न का सही जवाब आप लोग दिए हैं। चलिए, गोदान किस संस्कार का मुख्य कर्म है? गोदान जिसमें गौ को दान किया जाता था। तो बताइए जल्दी से 31 नंबर क्वेश्चन का कौन सा जवाब सही होगा? तो यह केशांत संस्कार के अंतर्गत आता है, 31 का बी नंबर ऑप्शन सही होगा। अब चलिए 32 नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि ग्रंथों में केशांत संस्कार का नामांतर क्या है? 32 नंबर क्वेश्चन कौन सा जवाब सही होगा? ग्रंथों में केशांत संस्कार का नामांतर क्या है? तो आप लोगों को पता होगा कि केशांत संस्कार के अंतर्गत गोदान किया जाता है, अभी हम आपको बताएं। तो 32 का डी नंबर ऑप्शन सही होगा, आप लोग ध्यान रखिएगा। चलिए 33 नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि वागदान किस संस्कार में होता है? वागदान यानी कि वचन देने वाला संस्कार किस संस्कार में होता है? तो विवाह संस्कार में होता है। 33 का बी नंबर ऑप्शन सही होगा। चलिए 34 नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि पुंसवनम संस्कार कब होता है? 34 नंबर क्वेश्चन, पुंसवनम संस्कार कब होता है? तो जन्म से पहले होता है, यानी कि 34 का सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। अब उसके बाद 35 और सबसे आखिरी क्वेश्चन कह रहा है कि भारतीय संस्कृति में कितने संस्कार होते हैं? तो 35 का सही जवाब हो जाएगा कि भारतीय संस्कृति में 16 संस्कार होते हैं। 35 का सी नंबर ऑप्शन सही होगा। तो इस चैप्टर में कुल मिलाकर के हम आपको 35 महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बताए। अब आप लोग कमेंट करके जल्दी बताइए कि 35 में से कितने प्रश्न का सही जवाब आप लोग दे पाए हैं। यदि 35 प्रश्न आपसे पूछा जाए 35 नंबर का, तो 35 में से आपका कितना नंबर आया है, जल्दी से आप लोग नीचे कमेंट करके बताइए। यदि आप लोग पिछला दोनों वीडियो अच्छे तरीके से देखे होंगे तो हम उम्मीद करते हैं कि 35 में 35 का बिल्कुल सही जवाब आप लोग बताए होंगे। तो जल्दी से कमेंट करके ईमानदारी से बताइए कि कितने प्रश्न का सही जवाब आप लोग बताए हैं। और यदि आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक भी करिएगा, अपने दोस्तों के बीच शेयर भी करिएगा, और जो भी स्टूडेंट इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि आगे के भी हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो चलिए फिर मिलते हैं अगले क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, धन्यवाद।